अब इन समस्याओं से निजात पाने के लिए हमें अपने पशुओं के लिए कुछ संरक्षण की आवश्यकता है। तो आइए हम देखते हैं कि किस प्रकार से हम अपने पशु संसाधन का संरक्षण कर सकते हैं। तो ये चार पॉइंट हैं प्रमुख रूप से। हम चारे, चारागाह की व्यवस्था, उचित व्यवस्था करें, इनके नस्ल में सुधार के लिए नस्ल सुधार कार्यक्रम चलाएं, इनकी उचित देखभाल की आवश्यकता है और इन्हें बीमारियों से बचाने की उचित व्यवस्था जो है वो की जाए। तो देखते हैं हम कि हमने अभी बात की थी कि चारागाह भूमि जो है वो हमारे देश में तीसरे महत्व के स्थान पर आता है। तो हमें इसे थोड़ा सा बढ़ाया जाना चाहिए ताकि भूमि पर पशुओं का जो बढ़ता दबाव है वो कम हो और जो पशुओं को, सभी पशुओं को हम एक साथ चराने के लिए छोड़ देते हैं तो उनके आ, उनकी संख्या के हिसाब से उन्हें उस भूमि पर चारा जो है वो उपलब्ध हो पाए। तो चारागाह की उचित व्यवस्था करने की हमें आवश्यकता है ताकि हमारे देश के जो पशु हैं उन सभी को उचित चारा मिले और उनकी नस्ल में सुधार हो, वो थोड़ा हिष्ट-पुष्ट बलवान बने और उनसे अधिक से अधिक मात्रा में दूध और मांस की जो है वो प्राप्ति हो, क्योंकि उन्हें उचित पोषण मिलेगा। दूसरा है नस्ल सुधार कार्यक्रम। हम आ, अपने देश में पशुओं के नस्ल के सुधार के लिए कुछ कार्यक्रम चला सकते हैं। इसके लिए आ, नस्ल सुधार कार्यक्रम के अंतर्गत हम देखेंगे जो आ, देश में पशुपालन का कार्य किया जाता है उसमें वैज्ञानिक रीति को हमें अपनाना चाहिए, वैज्ञानिक रीति से पशुपालन किया जाना चाहिए और जितनी भी अलग-अलग नस्ल के जो पशु होते हैं उन्हें उन सभी नस्ल की पशुओं को हमें एक साथ चराने के लिए नहीं छोड़ना चाहिए। साथ ही साथ हम देखते हैं कि पशुओं की नस्ल में सुधारने के लिए हमारे देश में कुल 150 सांड सांड केंद्र जो है वो स्थापित किए गए हैं और यहाँ से हर वर्ष 10 लाख सांडों को नस्ल सुधार के लिए अलग-अलग क्षेत्रों में भेजा जाता है। देश में हम देख रहे हैं कि पशुओं की संख्या बहुत अधिक है, इसलिए यहाँ पर प्रजनन और नस्ल सुधार के लिए ये कार्यक्रम जो चलाया जाता है, इसके अतिरिक्त भी हम कुछ और कुछ और उपाय कर सकते हैं, जैसे कि जो कृत्रिम गर्भाधान केंद्र है उनका निर्माण किया जाए, जहां हम उत्तम कोटि के सांड के साथ उनका दुधारू गायों का जो है नस्ल में हम सुधार कर पाएँ। दूसरा हम देख सकते हैं कि जो फार्म से सांड आते हैं उनका एक ही, उनको एक ही साथ रखा जाए। और तीसरा जो हमारा उपाय जो हम कर सकते हैं ये है कि जो बढ़िया नस्ल के वाले पशु हैं, उन ऐसे पशुओं को जो विदेश में अच्छी किस्म के मिलते हैं उन्हें विदेशों से हम आयात भी कर सकते हैं। तीसरा हमारा पॉइंट है उचित देखभाल। हमें आ, हमारे यहाँ जो पशु संसाधन हैं उन्हें उचित देखभाल की आवश्यकता है। हमने भी कहा कि पशुपालन का कार्य जो है वो वैज्ञानिक रीति से किया जाए, इनके लिए पौष्टिक आहार जो है वो उपलब्ध कराया जाए। जहाँ पर इन्हें रखा जाता है इन्हें आ, उस स्थान को बहुत ही साफ सुथरा रखा जाए। इन्हें पीने के लिए ताज़ा जल या साफ जल जो है वो उपलब्ध कराया जाए और साथ ही साथ पर्याप्त चारे की व्यवस्था हो। इन सभी उपायों को करके हम इस इनकी देखभाल के माध्यम से इनकी नस्ल में सुधार कर सकते हैं। नेक्स्ट है आपका बीमारियों से बचाव। बीमारियों से बचाव के लिए भी हमने बात की थी कि विशेषकर हम बारिश के मौसम में जो देखते थे कि गाय की पैरों में, पशुओं की जो पैर हैं खुर में और मुंह में विशेषकर जो संक्रामक बीमारियां फैलती हैं जिनसे सभी पशुओं को खतरा खतरा होता है। तो इस प्रकार से हम एक क्षेत्र में कम पशुओं का पालन करें, कम पशुओं को वहाँ पर रखा जाए और साफ सफाई की हम जब उचित व्यवस्था रखेंगे और उनकी उचित देखभाल करेंगे तो हम उन संक्रामक बीमारियों से उनको बचा सकते हैं। साथ ही साथ जब किसी एक पशु में ये बीमारी पकड़ में आ जाती है तो हम उन्हें अन्य पशुओं से अलग रखकर उसकी उचित जो है चिकित्सा व्यवस्था करें, जिससे उस बीमारी को हम जल्दी से जल्दी ठीक पर ठीक कर लें और अन्य पशुओं में भी वो बीमारी जो है वो फैल ना पाए। तो इन सभी संरक्षण माध्यमों को अपनाकर हम अपने देश में पशु सं, पशु संसाधन का संरक्षण करके इनकी नस्ल में जो है सुधार कर सकते हैं, इनकी कार्य क्षमता को बढ़ा सकते हैं और इन्हें अपने कृषि में, कृषि के क्षेत्र में कहें या हर क्षेत्र में हम इन्हें अपने इनकी जो भागीदारिता है उसको बहुत एक अच्छी व्यवस्था के रूप में अपना सकते हैं। बच्चों, अब हम बात करते हैं वन संसाधन के विषय में।
वन संसाधन हमारे लिए कितना महत्वपूर्ण है, यदि हम प्राचीन धर्म ग्रंथों में जाएं या प्राचीन आदिम काल, आदि काल से ही यदि हम मनुष्यों की जो स्थिति थी तब से लेकर वर्तमान समय तक बात करें तो हम देखते हैं कि हमारे जीवन के लिए वन संसाधन कितना महत्वपूर्ण है। चाहे हम आवास की बात करें, वस्त्र की बात करें, भोजन की बात करें, औषधियों की बात करें, सब कुछ तो हमें वनों से प्राप्त होता है। हम जलवायु की भी बात करते हैं तो जलवायु में भी हम देखते हैं वनों से ही मेघ बन रहे हैं और मेघ से बारिश हो रही है और बारिश से हम अपनी कृषि का कार्य कर रहे हैं और अन्न प्राप्त कर रहे हैं, अपने खाद्यान्न की आपूर्ति कर रहे हैं। हमने आज तक जो अपना इतना अधिक विकास कर लिया है, जिसे हम कहते हैं कि हम आज विकसित अर्थव्यवस्था के रूप में हैं, तो ये अर्थव्यवस्था भी, विकसित अर्थव्यवस्था का जो स्थान है वो हमने कैसे प्राप्त किया? इन वनों के ही माध्यम से। इन वनों से ही हमें उद्योगों के लिए कच्चा माल प्राप्त हो रहा है। हमें जीवन तो आधार ये प्रदान कर ही रहे हैं, रहने के लिए एक छत तो दे ही रहे हैं और जीने के लिए भोजन की आपूर्ति कर, कर रहे हैं। और हम ये कहते हैं वनों पर ही डिपेंड है बादलों का बनना, बहुत महत्वपूर्ण भूमिका इनकी होती है। तो बारिश भी, पीने के लिए पानी भी हमें इससे ही मिल रहा है और साथ ही साथ हमारी विकसित अर्थव्यवस्था की जो नींव, जिन्हें हम, जिसे हम औद्योगिकरण कह रहे हैं, तो ये उद्योगों का जो कच्चा माल है ये भी हमें इन्हीं वन से प्राप्त हो रहा है। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जीवन की शुरुआत से लेकर हम जितना भी आगे बढ़ जाएं तो हम पूरी तरह से इन वनों पर ही डिपेंड हैं, इस वन संसाधन पर ही डिपेंड है। और इसीलिए तो प्राचीन समय में किसी ने कहा है कि वन जो है वो मनुष्यों का पालना है। ये, आ, ये तो एकदम सत्य बात है कि ये हमारे पालने के रूप में है। अब हम बात करते हैं कि जो भारत देश है हमारा, ये पूरी वन संसाधनों के दृष्टिकोण से बहुत ही धनी है। चाहे हम अपने हिमालय पर्वतीय क्षेत्र की बात करें, पूर्वी और पश्चिमी तटीय क्षेत्रों की बात करें, हर क्षेत्र में हम देखते हैं कि जो वन है उसकी विविध अलग-अलग प्रकार की वेराइटियाँ, अलग-अलग किस्मों के जो वन हैं हमें मिलते हैं। हम बात करते हैं इनके प्रकारों पर कि कौन-कौन से प्रकार हमें भारत देश में मिलते हैं। तो पहला हम देखते हैं उष्णकटिबंधीय सदापर्णी वन।
बच्चों, नाम से ही स्पष्ट है, उष्णकटिबंधीय सदापर्णी वन, जो जिस क्षेत्र में बहुत अधिक बारिश भी हो रही है, अच्छी वर्षा होती है, तापमान भी अच्छा है और जिन क्षेत्रों के जो वृक्ष हैं, जिन स्थानों के जो वृक्ष हैं, इस जलवायु के कारण सदा हरे भरे होते हैं, कभी भी अपनी पत्तियाँ नीचे नहीं गिराते, तो हम इन्हें उष्णकटिबंधीय सदापर्णी वन कहते हैं। अब ये कहाँ पर मिलते हैं? तो जब हम विश्व में देखें तब आ, हम अपने विश्व में जो विषुवत रेखीय वन है, जहाँ पर सूर्य का प्रकाश एकदम लंबवत होता है, वर्ष भर सीधे पड़ता है, बहुत अधिक बारिश होती है, तापमान तो अधिक होता ही है, इसलिए बारिश भी बहुत अधिक होती है और इतने घ-, घने वन मिलते हैं कि वहाँ पर आपका प्रवेश कर पाना बहुत मुश्किल होता है, दुर्गम होता है। तो कुछ-कुछ जो ये उष्णकटिबंधीय सदापर्णी वन है, उसकी जो किस्म है ये विषुवत रेखीय वनों से मिलती जुलती है। हालांकि ये उतनी घनी, उतना घना वनाच्छादन नहीं होता, लेकिन हाँ, हम ये कह सकते हैं कि बहुत ही घना वनाच्छादन होता है। तो हम देखते हैं कि ऐसे क्षेत्र जहाँ पर पर्याप्त वर्षा हो रही है, पर्याप्त वर्षा मतलब लगभग 200 सेंटीमीटर और इससे अधिक, और इन क्षेत्रों में जो वृक्षों की ऊंचाई होती है अत्यधिक वर्षा के कारण लगभग 50 मीटर और उससे भी कहीं-कहीं पर हमें अधिक देखने को मिलती है। जब हम सदापर्णी वनों की बात करेंगे तो ये सदापर्णी वन हमें उन्हीं क्षेत्रों में मिलते हैं जहाँ पर 200 सेंटीमीटर से अधिक वर्षा होती है। हमारे भारत में ये आपके पश्चिमी तटीय प्रदेश, पश्चिमी घाट के जो पश्चिम ढाल है, जब हम पश्चिमी घाट के पश्चिमी ढाल की बात करते हैं तो हमें पता है कि जो पश्चिमी ढाल है उधर वर्षा अधिक होती है और जो पूर्वी ढाल वाला जो क्षेत्र है वो वृष्टि छाया क्षेत्र में आ जाता है, इसीलिए हम कह रहे हैं पश्चिमी घाट का पश्चिमी ढाल। इसके साथ ही साथ हमारा जो पूरा उत्तर पूर्वी पर्वतीय प्रदेश है, जहाँ पर पूर्वोत्तर राज्य की जब हम बात करते हैं उन क्षेत्रों में और हमारे अंडमान निकोबार द्वीप समूह, इन सभी क्षेत्रों में हमें उष्णकटिबंधीय सदापर्णी वन मिलते हैं। ये वनस यहाँ की जो वनस्पतियां हैं वो बहुत अधिक विविधता और अधिकता वाली होती हैं। विविधता और अधिकता इनकी प्रमुख विशेषता होती है, मतलब यहाँ पर अलग-अलग किस्म की वनस्पतियां मिलेंगी और बहुत ज़्यादा सघन वनस्पतियां मिलती हैं। यहाँ की जो वनस्पति मिलती है वो काले रंग की और बहुत कठोर होती है। यहाँ पर आ, हम देखेंगे सदापर्णी वन है तो लताओं और झाड़ियों के कारण ये वन जो है वो दुर्गम होता है, मतलब यहाँ पर आसानी से प्रवेश नहीं किया जा सकता और इसी कारण यहाँ पर किस्में बहुत अधिक हैं, लेकिन उस आ, उसकी अपेक्षा उसका जो उतना अधिक उपयोग है वो यहाँ पर नहीं हो पाता।
जब हम मुख्य वनों की बात करें तो देखते हैं रबड़ है, महोगनी है, एबोनी है, ताड़ है, आबनूस है और बांस यहाँ के प्रमुख वृक्ष हैं। यहाँ की जो लकड़ियाँ हैं वो प्रमुख रूप से उपयोगी इनका जो उपयोग किया जाता है वो पेटियाँ बनाने के लिए, पैकिंग करने के लिए और प्लाई प्लाईवुड बनाने में इनका प्रमुख रूप से प्रयोग किया जाता है। हाँ, चूँकि हमने बात की थी कि ये जो वनस्पति क्षेत्र होते हैं ये भूमध्य रेखीय वन क्षेत्र की ही भांति होती हैं, लेकिन उनकी तुलना में ये कम घने होते हैं और वृक्षों की ऊंचाई भी अपेक्षाकृत उससे कम होती है। तो हमने देखा जहाँ कहीं भी अधिक वर्षा के क्षेत्र हैं हमारे, लगभग 200 सेंटीमीटर से अधिक वर्षा वाले क्षेत्र, वहाँ पर ये सदापर्णी वन मिलते हैं। लेकिन जहाँ पर जहाँ पर भी बारिश की मात्रा कम होती जाती है तो वहाँ पर हमें अर्ध सदाबहार वन हम कह सकते हैं, ये क्षेत्र हमें मिलता है। अब दूसरा देखते हैं मानसूनी वन। मानसूनी वन मानसूनी वन जो है वो भारत के विशिष्ट वन हम कह सकते हैं और इसका जो विस्तार है वो लगभग पूरे भारत में हमें फैला हुआ मिलता है। ये लगभग 75 सेंटीमीटर जिन क्षेत्रों में वर्षा होती है, 75 सेंटीमीटर से लेकर 200 सेंटीमीटर तक के वर्षा वाले क्षेत्रों में हमें मानसूनी वन मिलते हैं। आ, ये जो आ, वन होते हैं वे विशेष रूप से, चूँकि हम मानसूनी कह रहे हैं तो आ, मानसून मतलब मौसम के अनुसार जब शुष्क मौसम होता है, जब बारिश नहीं होती है तो उस विशेष मौसम में ये जो पत्तियाँ, ये जो वृक्ष हैं वो अपनी पत्तियों को पहले ही गिरा देते हैं और इसीलिए हम इन्हें उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन भी कहते हैं। आर्थिक दृष्टि से जब हम बात करते हैं तो ये वन हमारे लिए बहुत उपयोगी होते हैं। यहाँ पर बहुत अच्छी किस्म की के वृक्ष पाए जाते हैं जिनकी लकड़ियाँ जो हैं वो काफ़ी उपयोग में लाई जाती हैं और चूँकि उपयोगी इसलिए भी हैं कि ये उष्णकटिबंधीय सदापर्णी वन की भांति ये जो क्षेत्र है वो दुर्गम नहीं होते या बहुत अधिक सघन नहीं होते। इन वनों में हम आसानी से प्रवेश कर सकते हैं और इनके जो वन उत्पाद हैं उनका भी उपयोग किया जा सकता है। इसके दो प्रकार हमें मिलते हैं मानसूनी वन के। पहला है आर्द्र पर्णपाती मानसूनी वन और दूसरा है शुष्क पर्णपाती मानसूनी वन। जब हम आर्द्र मानसूनी वन कह रहे हैं मतलब वहाँ पर की जलवायु हमें आर्द्र मिल रही है। ये जो वन है यही आपको पर्णपाती और पतझड़ वन भी कहलाते हैं, क्योंकि यहाँ पर, यहाँ इन क्षेत्रों में हम देखेंगे जो ग्रीष्म ऋतु के ठीक पहले ये यहाँ के जो वृक्ष हैं या वनस्पतियां हैं ये अपनी पत्तियों को गिरा देते हैं और इसीलिए हम इन्हें क्या कह रहे हैं, पर्णपाती वन।
यहाँ के वृक्षों की ऊंचाई 30 से 40 मीटर तक होती है और हमने पहले भी बात की है कि ये सदापर्णी वनों की भांति बहुत अधिक सघन नहीं होते, ना ही यहाँ वृक्षों की ऊंचाई जो है वो बहुत अधिक होती है। और इसीलिए चूँकि ये आ, हमारे सुगम्य हैं, जाने के योग्य हैं, इसलिए आर्थिक दृष्टिकोण से ये वन हमारे लिए बहुत उपयोगी होते हैं। चूँकि हम आर्द्र क्षेत्र की बात कर रहे हैं तो ये वन 100 से दो सौ से 200 सेंटीमीटर वर्षा वाले क्षेत्रों में मिलते हैं। ये आ, भारत की हम बात करें तो ये वन गंगा की निचली और मध्य घाटियों में, साथ ही साथ आपका जो पूर्वी तटीय मैदान है वहाँ पर पाए जाते हैं। मतलब आपका छत्तीसगढ़ हो गया, हम पूर्वी उत्तर प्रदेश की बात करते हैं, उड़ीसा हो गया, आंध्र प्रदेश है, महाराष्ट्र है, कर्नाटक की हम बात करें या केरल, ये सभी क्षेत्रों में हमें आर्द्र मानसूनी वन देखने को मिलते हैं। यहाँ के जो प्रमुख वृक्ष जो हैं, साल, सागौन है, आंवला है, नीम, आम और चंदन यहाँ पर विशेष रूप से मिलते हैं। और साथ ही साथ अन्य वृक्ष में हम देखें या वनस्पतियों में तो गुलर है, जामुन है, रीठा है, बेर, पलास, ये सभी हमें मिलते हैं। सागौन लकड़ी से तो हम सभी परिचित हैं क्योंकि ये फर्नीचर बनाने के लिए बहुत ही उपयोगी होती है और चंदन की लकड़ी भी हमें पता है क्योंकि ये बहुत ही सुगंधित होती है। तो ये जो क्षेत्र होते हैं ये आर्थिक दृष्टिकोण से बहुत ही उपयोगी हैं। फिर हम इसका दूसरा प्रकार देखते हैं, शुष्क मानसूनी वन या शुष्क पर्णपाती मानसूनी वन। ये वन जो होते हैं ये ग्रीष्म ऋतु के आरंभ से ही अपनी पत्तियां गिरा देते हैं। जहाँ पर कृषि भी, कृषि भूमि का विकास किया जाना होता है, ऐसे क्षेत्रों में इन वनों को काटा भी गया है। ये वन, हम यहाँ पर वर्षा की बात करें तो लगभग 50 से 100 सेंटीमीटर वर्षा वाले क्षेत्रों में इस प्रकार के वन हमें मिलते हैं। ऐसे वन हम आर्द्र मानसूनी वन की जब बात कर रहे थे तो ये हमें पूर्वी क्षेत्र में, तो जहाँ पर भी आपको आर्द्र मानसूनी वन मिलते हैं उसके पश्चिमी भाग में या पश्चिम की ओर ये वन जो है वो पाए जाते हैं। क्योंकि हम देखते हैं यहाँ वर्षा की मात्रा जो है वो पूर्व से पश्चिम की ओर कम होती जाती है। पूर्व से पश्चिम की ओर कहाँ पर कम होगी? जब हम पूर्वी तटीय क्षेत्र की बात करेंगे। और जब हम पश्चिमी तटीय क्षेत्र की बात कर रहे हैं तो हम देखते हैं कि यहाँ पर पश्चिम से पूर्व की तरफ जो है वो वर्षा की मात्रा कम होती जाती है। जब पश्चिमी घाट या पश्चिमी तटीय भाग को देखते हैं तो इसका पूर्वी पश्चिमी भाग जो है वहाँ पर बहुत अधिक वर्षा होती है और जैसे ही हम इसके पूर्वी ढाल के सहारे जाते हैं तो देखते हैं वर्षा की मात्रा जो है वो क्रमशः कम हो जाती है क्योंकि यहाँ पर वृष्टि छाया क्षेत्र होता है।
ये जो वन है ये आपके पंजाब, हरियाणा, पूर्वी राजस्थान, दक्षिणी उत्तर प्रदेश की हम बात करें या आपका पश्चिमी मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, कर्नाटक और गुजरात, इन क्षेत्रों में देखने को मिलते हैं। तो पंजाब, हरियाणा ये क्षेत्र ऐसा है कि जैसे ही बंगाल की खाड़ी वाला मानसून जो है आगे बढ़ता है तो ये जैसे जैसे पूर्व से पश्चिम की तरफ बढ़ता जाता है तो यहाँ पर भी बारिश की जो मात्रा है वो कम होती जाती है। इसीलिए ये जो शुष्क पर्णपाती वन है ये हमें इन क्षेत्रों में देखने को मिलते हैं। यहाँ के जो प्रमुख वृक्ष की हम बात करें तो यहाँ पर आम, जामुन, महुआ है, शीशम जो है वो प्रमुख वृक्ष है और अन्य वृक्ष में भी हम देखते हैं रीठा है, बेर, खजूर और अमलता और नीम प्रमुख रूप से पाए जाते हैं। फिर तीसरा वर्गीकरण हम देखते हैं मरुस्थलीय वन। नाम से ही स्पष्ट हो रहा है ये भारत के उन क्षेत्र उन क्षेत्रों में हमें मिलेंगे जहाँ मरुस्थल होगा, जहाँ बारिश की मात्रा बहुत कम होगी। और इससे भी आप बहुत अच्छी तरह परिचित हैं कि हमारे भारत में मरुस्थल कहाँ पर है। विशाल थार का मरुस्थल हमारे राजस्थान में। या हम ये कह सकते हैं इस टाइप की जो वनस्पति है जहाँ पर बहुत ही कम बारिश, लगभग 50 सेंटीमीटर से भी कम वर्षा वाले क्षेत्रों में हमें ये इस प्रकार का जो वन है वो मिलता है। क्योंकि इन इस टाइप के जो वन होते हैं यहाँ पर हम देखेंगे कि वर्षा की कमी हो जाती है, इसलिए यहाँ पर वर्षा की कमी के कारण जो वहाँ के वृक्ष हैं वो पत्तियाँ वहाँ पर हमें पत्तियाँ जो है वो बहुत कम मिलेंगी और छोटी मिलेंगी और साथ ही साथ कांटेदार भी होती हैं। ये हमें प्रमुख रूप से पंजाब, राजस्थान, मध्य प्रदेश और ये तीनों ही जो क्षेत्र हैं, प्रमुख रूप से राजस्थान का हम देखेंगे तो राजस्थान का भी पश्चिमी हिस्सा और पंजाब के जो ऐसे हिस्से और गुजरात के ऐसे हिस्से जहाँ पर 50 सेंटीमीटर से कम वर्षा हो रही है, उन क्षेत्रों में हमें ये मरुस्थलीय वन जो है वो देखने को मिलते हैं। इसमें प्रमुख वृक्ष हैं आपके बबूल, नागफनी, रामबास या खेजड़ा, खैर, खजूर, ये जो है प्रमुख वृक्ष हैं और इनका प्रयोग ईंधन की लकड़ी के रूप में प्रमुख रूप से किया जाता है। और खजूर को हम देखते हैं कि खजूर से गुड़ बनाया जाता है।